Hello guys and welcome back to our channel Guruji in action. मैं नवीन शर्मा आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके चैनल guruji in action में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है मेरे पिछले वीडियो के माध्यम से कि हम जो है हमारा 2024 का यानी सितंबर 2024 का ट्रिप 24 सितंबर 2024 से लेकर के 28 सितंबर 2024 तक का हम रख रहे हैं। और आज है 24 सितंबर 2024, यानी कि हमारे इस ट्रिप की शुरुआत के पहला दिन। और आज हमारी जो फ़्लाइट है वो रात को बारह बज के पैंतीस मिनट की फ़्लाइट होनी है कोलकाता टू डीएमके के लिए। आज हमारे साथ में कोलकाता से कुल यहाँ पर छः बंदे हैं जो कि हमारे साथ में जाने वाले हैं। एक राजू जी हमारे साथ में यहाँ पे बैठे हैं जो कि अमेरिका रिटर्न है, और बाकी के जो बंदे हैं वो यहाँ वहाँ कहीं पे घूम रहे हैं, कुछ खा रहे हैं पी रहे हैं। तो मैं अभी जो है आप लोग के लिए वीडियो जो है शूट कर रहा हूँ पूरी जानकारी देते हुए। तो दोस्तों, आज 24 सितंबर 2024 है और यहाँ से हमारा जो है ये ट्रिप स्टार्ट होने वाला है। हम डीएमके के लिए कोलकाता से प्रस्थान करेंगे और रात को साढ़े बारह बजे हम अपनी फ़्लाइट को जो है बोर्ड करते हुए हम पहुँचेंगे डीएमके सुबह साढ़े चार बजे, जहाँ से हमें हमारी एसी वैन जो है वो पिकअप करके ले जाएगी सीधे होटल बेवर्ली पटाया में। और मैं जो है चला जाऊंगा स्वर्णभूमि एयरपोर्ट मेरे बाकी के बंदों को लेने के लिए, यानी कि 14 बंदे जो कि स्वर्णभूमि एयरपोर्ट पे लैंड होने वाले हैं उन सभी को लेने के लिए मैं चला जाऊंगा डीएमके एयरपोर्ट से स्वर्णभूमि एयरपोर्ट पे। और यहाँ से कोलकाता से जो मेरे साथ डीएमके तक जा रहे हैं उन्हें मैं डायरेक्ट वैन में पहुँचा दूँगा होटल में। वहाँ पर जा कर के ये लोग अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करेंगे, रेस्ट वगैरह करेंगे। तो दोस्तों, हम अभी फ़िलहाल मौजूद हैं कोलकाता एयरपोर्ट पर और हमने जो है बोर्डिंग पास ले लिया है, हमारा सिक्योरिटी चेक इन भी करा लिया है। इमिग्रेशन में कोई हमसे सवाल नहीं पूछा गया है, बिल्कुल नॉर्मल सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि आप थाईलैंड क्यों जा रहे हैं या फिर आपके पास पैसे कितने हैं, आपकी रिटर्न कब है, इतने ही दो तीन सवाल आपसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज़ आपसे वो भी नहीं पूछेंगे और आपको जो थप्पा मार के अंदर जाने को देंगे। अंदर जाने के बाद आप यहाँ पर आएंगे, हमारा गेट नंबर बारह है और आपको भी बारह तेरह चौदह जो भी आपका गेट नंबर हो वहाँ पर आप आकर के आपको अपनी फ़्लाइट में बोर्ड करने का वेट करना होगा। अभी फ़िलहाल बजे हैं रात के पौने दस, यानी नौ बज के पैंतालीस मिनट, काफ़ी टाइम हमारे हाथ में है। तो चलिए थोड़ा सा एयरपोर्ट घूम लेते हैं, आपको इस ट्रिप की जो है पूरी जानकारी हम देंगे। हमारा अगला ट्रिप भी जल्दी आने वाला है जिसका वीडियो इसी चैनल पे आएगा, तो हमारे चैनल को अभी के अभी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दिखाते हैं आपको हमारा कोलकाता एयरपोर्ट कैसा है।
तो दोस्तों, हमारे सभी ग्रुप मेंबर कोलकाता एयरपोर्ट पर मिलने के बाद हम सभी चले गए एयर एशिया के काउंटर पे, जहां पर हमने अपनी अपनी टिकट दिखाकर अपना अपना चेक इन करके अपना बोर्डिंग पास लिया। बोर्डिंग पास लेने के बाद हम सीधे चले गए थे इमिग्रेशन ऑफिसर के पास, जहां पर इमिग्रेशन ऑफिसर ने हम सभी से एक ही सवाल पूछा कि आप लोग थाईलैंड क्यों जाना चाहते हैं। तो हम सभी का एक ही जवाब था कि सर, हम सभी टूरिस्ट पर्पस के हिसाब से थाईलैंड जाना चाहते हैं। वहाँ से हमने इमिग्रेशन अपना क्लियर किया। क्लियर करके हम अंदर आ चुके। अंदर आने के बाद में हमने गेट नंबर बारह से अपनी फ़्लाइट को बोर्ड किया। फ़्लाइट की ऑक्यूपेंसी जो थी वो लगभग लगभग पचास परसेंट की थी, क्योंकि उस समय ज़्यादा पीक समय नहीं था, यानी कि ज़्यादा रश टाइम नहीं था बैंकॉक की फ़्लाइट के लिए, तो ये लगभग पचास परसेंट की ऑक्यूपेंसी के साथ उड़ान भरी।
कोलकाता का ये चमचमाता हुआ रात का समय का दृश्य देखकर हम और हमारे सभी ग्रुप मेंबर काफ़ी प्रशंसित हुए। देख करके ऐसा लग रहा था कि अब कुछ ही समय में हम बैंकॉक की धरती पर लैंड करने वाले हैं। लगभग दो घंटे तीस मिनट का समय लेते हुए हमारी जो फ़्लाइट थी वो बैंकॉक की धरती पर उतरने वाली थी, पर बीच में ही हम एक बार फ़्लाइट का मुआयना लेने के लिए पूरी फ़्लाइट का एक वीडियो बनाते हुए चक्कर मार रहे थे तो हमें पता चला कि सारे लोग जो है वो मस्ती में सो रहे हैं, क्योंकि रात का समय हो रहा था लगभग तीन बज के तीस मिनट का। सोने के बीच हमें पता ही नहीं चला कि हम कब डीएमके एयरपोर्ट पहुंच गए। डीएमके एयरपोर्ट पहुंचने के बाद हम जल्दी जल्दी अपना हैंड लगेज लेकर के पहुंच चुके थे इमिग्रेशन काउंटर की तरफ, क्योंकि हमें वीज़ा नहीं लेना था। इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री है, इस वजह से आपको वीज़ा ना लेते हुए सीधा इमिग्रेशन करवाना पड़ता है।
तो दोस्तों कोलकाता से निकल कर के अब हम पहुंच चुके हैं डीएमके एयरपोर्ट। सुबह के बज रहे हैं पाँच बज के पैंतीस मिनट। हमारी फ़्लाइट जो थी वो कोलकाता से एक घंटे डिले थी, इस वजह से हमारा जो यहाँ पर पहुँचने का समय है वो भी एक घंटे डिले हो चुका है, पर हमारी गाड़ी वगैरह सब कुछ बिल्कुल रेडी है। तो मैं अब यहाँ से जाऊँगा स्वर्णभूमि एयरपोर्ट और बाकी के मेरे जो यहाँ के जो ग्रुप के बंदे हैं, मेरे साथ छः बंदे आए थे, वो लोग यहाँ से सीधे निकल जाएंगे पटाया होटल। मैं जाऊँगा स्वर्णभूमि, बाकी के लोगों को पिकअप करूँगा और फिर वहाँ से निकलूँगा मैं अपने होटल की तरफ। तो चलिए आगे चलते हैं और इन लोगों को इनकी गाड़ी में बिठा करके मैं निकलता हूँ स्वर्णभूमि। आपको दिखाते हैं स्वर्णभूमि से भी पिकअप। पहले इन लोगों को यहाँ से रवाना करते हैं हमारी वैन में, जो कि बिल्कुल तैयार है।
तो दोस्तों गेट नंबर पाँच पे हमारी टैक्सी बिल्कुल तैयार थी हमारे नाम के साथ में, जो कि हमारा नेम प्लेट लेकर खड़ी थी guruji in action का। हमारे ग्रुप के लोगों को टैक्सी में हमने डायरेक्ट पहुंचा दिया पटाया के होटल the Beverly Pattaya में, और मैं निकल चुका था डीएमके एयरपोर्ट से स्वर्णभूमि की तरफ, क्योंकि हमारे कुछ लोग स्वर्णभूमि लैंड करने वाले थे। स्वर्णभूमि एयरपोर्ट से हमारे बाकी के चौदह लोगों को हम लेकर के निकल चुके थे अपने पटाया के hotel the hotel Beverly Pattaya की तरफ में। हमारा सफ़र लगभग दो घंटे का रहा, जो कि हमारी एसी वैन में काफ़ी सुहाना रहा और हमारे ड्राइवर साहब भी इतने प्यारे थे कि इंडियन सॉन्ग चलाकर हमारे लोगों का काफ़ी अच्छा एंटरटेन किया। तो दोस्तों यही है हमारा पटाया का सबसे अच्छा इंडियन स्टे होटल, जिसका नाम है the Beverly hotel Pattaya, जिसमें हम सभी ने हमारा पासपोर्ट दे करके अपना अपना रूम का चेक इन किया। इस होटल की खासियत ये है कि यहाँ पर आपको कोई भी जॉइनर के लिए एक्स्ट्रा फीस नहीं देनी पड़ती है। वॉकिंग स्ट्रीट से काफ़ी पास है, यानी कि लगभग 100 मीटर की दूरी में आपको वॉकिंग स्ट्रीट और 100 मीटर की दूरी में ही आपको बीच रोड मिल जाता है। इस होटल में काफ़ी अच्छा इंडियन ब्रेकफास्ट, काफ़ी अच्छा इंडियन लंच, काफ़ी अच्छा इंडियन डिनर भी आपको मिल जाता है। साथ ही साथ आपको जो है थाई मसाज की भी फैसिलिटी इसी होटल में है। इस होटल का पुल काफ़ी शानदार है, जिस होटल के पुल में हमने दी थी हमारे लोगों को पुल पार्टी। यहाँ पर आप इंजॉय कर सकते हैं अपने बार का भी, यानी कि आप अगर विस्की अल्कोहल के शौकीन हैं तो वो भी आप यहाँ पे ले करके अपने पुल में उतर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर इनका मसाज पार्लर है, जहाँ पर आप चाहो तो यहाँ इनके पार्लर में आ करके या फिर आप चाहो तो अपने रूम में इनकी थाई मसाज का सर्विस भी ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा थाई ट्रेडिशनल मसाज ये लोग देते हैं, आपकी बॉडी को काफ़ी अच्छा रिलैक्सेशन मिलता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एंटरटेन के लिए यहाँ पर आपको पूल और फुटबॉल की भी फैसिलिटी है। अगर आप बच्चों के साथ आए हैं तो बच्चे यहाँ पे काफ़ी इंजॉय करने वाले हैं। ये देखिए इनका पूल एरिया जो कि काफ़ी बड़ा है और काफ़ी प्रीमियम लगता है। इसी पूल में हम देने वाले हैं हमारे ग्रुप मेंबर को बहुत ही शानदार पूल पार्टी होटल मैनेजमेंट के द्वारा। बहुत ही प्यारी पूल पार्टी इनकी होती है दोस्तों। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए बाबा शब्बा खैर, अपना बहुत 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 ध्यान रखिएगा। जय हिंद।